जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। दोस्तों आज हम tally prime का क्लास ट्वेल्व स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आप मेरा क्लास इलेवन तक नहीं देखे हैं तो आप playlist में जाइए, वहाँ पे क्लास वन से लेकर के इलेवन तक सारे वीडियोज़ हैं, ज़रूर देखें उसे। आज ट्वेल्व क्लास में हम tally prime में एम्प्लॉय को सैलरी पे करना सीखेंगे। अगर मेरे पास बहुत सारे एम्प्लॉयज़ हैं और उन एम्प्लॉय को सैलरी पे करना है मुझे, तो हम tally prime में सैलरी को कैसे पे करेंगे? तो इसके लिए दोस्तों सैलरी पे करने के लिए हमें जो ऑप्शंस की ज़रूरत होती है वो ऑप्शंस होता है कॉस्ट सेंटर। तो दोस्तों कॉस्ट सेंटर का इस्तेमाल करके हम tally prime में एम्प्लॉय को सैलरी पे करेंगे। हम पहले आपको एक मास्टर के क्रिएट ऑप्शंस को दिखाते हैं। यहाँ पे भी कहीं पे भी अभी कॉस्ट सेंटर ऑप्शंस आपको नहीं दिखाई दे रहे होंगे, क्योंकि मैंने tally prime से फीचर्स को यस नहीं किया। तो विदाउट फीचर्स यस किए हुए आप कॉस्ट सेंटर पे काम नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आपको फीचर्स यस करने होंगे और फीचर्स यस करने के लिए कीबोर्ड का F11 आपको प्रेस करना है। जैसे आप F11 प्रेस करेंगे इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। ये कंपनी का फीचर्स है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शंस दिख रहा है इनेबल कॉस्ट सेंटर का। इस ऑप्शन को आपको क्या करना है, यस करना है और यस करने के बाद इंटर करके या फिर कंट्रोल ए बटन प्रेस करके इसे सेव कर देना है। तो हम इंटर करके ही इसे सेव कर देते हैं। अब आपके tally prime में कॉस्ट सेंटर ऑप्शन इनेबल हो चुका है। अब आप आसानी से सैलरी को पे कर सकते हैं। इसके लिए जाना है आपको फिर से क्रिएट में। आप जैसे ही क्रिएट में जाएंगे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन कॉस्ट सेंटर का दिखाई देगा। आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ नेम बनाने के लिए आपसे पूछे जाएंगे। तो जितने सारे एम्प्लॉई हैं उतने एम्प्लॉई का नाम लिखेंगे। जैसे हम एक नाम लिखते हैं राजकुमार, इंटर करते हैं, इसे अंडर हम प्राइमरी में ही डालेंगे। एक नाम बनाएंगे हम सोनू कुमार। जितने सारे भी आपको एम्प्लॉई हैं जिसे आप पेमेंट करना है अंडर प्राइमरी में आप उसे डाल करके उसका नाम बना लीजिए। तीसरा राहुल और चौथा विकास, पांचवा कुंदन। तो दोस्तों इस तरह से मैंने चार पांच नाम को एंट्री कर लिया है। अब अगर इस नाम को हम एक बार चेक करना चाहते हैं कि मैंने जो एंट्री किया है एम्प्लॉय नेम वो कहाँ पे दिखेगा और कितने होंगे, तो इसके लिए दोस्तों आपको एक बार बैक जाना होगा। बैक जाने के बाद आपको देखने के लिए अल्टर में जाना है। अल्टर में जाने के बाद आपको कॉस्ट सेंटर पे जाना है, देन इंटर करना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको जो एंट्री आपने किया है उसका नाम भी शो करेगा और यहाँ से आपको एडिट करने का भी ऑप्शन दे दिया जाएगा। जैसे अगर कोई नाम एडिट करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके और उस नाम में एडिटिंग भी कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने कॉस्ट सेंटर ऑप्शंस को क्रिएट में जा करके और यहाँ से बना लिया। अब मुझे कुछ लेज़र बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए फिर से आपको क्रिएट में जाना है। अब आपको जाना है लेज़र में और एक लेज़र बनेगा आपको सैलरी के नाम से।
दोस्तों, ये सैलरी का जो लेजर होगा वो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाएगा। तो यहाँ से हम इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस को सेलेक्ट करेंगे, फिर इंटर करेंगे। Type of ledger not applicable और कॉस्ट सेंटर और अप्लीकेबल ऑप्शंस को यस रखेंगे। अगर ये ऑप्शंस हम नो रखते हैं तो मुझे एम्प्लॉयज़ वाई पेमेंट करने का ऑप्शंस नहीं दिखेगा। इसलिए आप हमेशा याद रखें, सैलरी के लेजर में कॉस्ट सेंटर अप्लीकेबल को यस रखना है। फिर इंटर करके हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। अब एस्केप बटन से बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद आपको ट्रांजैक्शन करने के लिए जाना होता है वाउचर में, तो हमें यहाँ पे वाउचर में जाना है, फिर इंटर करना है। हमें पेमेंट करनी है तो पेमेंट का शॉर्टकट की होता है F5। ऐसे भी जब हम किसी भी टैली में या tally prime हो, टैली या पी नाइन हो, डायरेक्टली अगर वाउचर खोलते हैं तो वो पेमेंट वाउचर ही खुलता है फर्स्ट टाइम। अगर नहीं खुल रहा है सपोज आपके सिस्टम में, तो आप यहाँ से पेमेंट पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे आपको पेमेंट दिखाई देगा, या फिर कीबोर्ड से F5 press कीजिए तो भी आपको यहाँ पे पेमेंट दिखाई देने लगेगा। अब यहाँ पे पार्टिकुलर में पहले ही आपसे DR पूछा जाएगा, तो पेमेंट जब भी हम करते हैं तो आपको डेबिट में हमेशा वही ट्रांजैक्शंस होता है जिसके लिए हम वर्क करते हैं। तो अभी हम पेमेंट के लिए काम कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम सैलरी डालेंगे। सैलरी कितना पे करना है मुझे, तो पाँच एम्प्लॉई है तो हमें दस हज़ार सैलरी को पे करना है, तो हम यहाँ पे दस हज़ार रुपया डाल लेते हैं। थोड़ा सा दोस्तों हम अमाउंट को और बढ़ा देते हैं, पाँचों को दस दस हज़ार पेमेंट करेंगे, तो यहाँ पे हम ऑल ओवर पेमेंट डाल लेते हैं फिफ्टी थाउजेंड, पचास हज़ार, इंटर कर लेते हैं। अब यहाँ पे नेम ऑफ कॉस्ट सेंटर आपसे पूछा जाएगा, कीबोर्ड का स्पेस जो बटन होता है उसके प्रेस कीजिएगा, तो यहाँ पे अल्फ़ाबेट की टोटली जो भी होता है आपका लिस्ट वाइज अल्फ़ाबेट के हिसाब से आपको यहाँ पे नाम दिखाई देगा। हम कुंदन को सेलेक्ट करते हैं और इसे हम दस हज़ार पेमेंट करते हैं। उसके बाद फिर राहुल को सेलेक्ट करते हैं, इसे चालीस हज़ार पेमेंट करते हैं, सॉरी दस हज़ार पेमेंट करते हैं, चालीस हज़ार रेस्ट बचा हुआ था। हम राज को सेलेक्ट करेंगे तो रेस्ट तीस हज़ार बचा हुआ है, इसको भी हम कितना पेमेंट कर लेते हैं तो दस हज़ार कर लेते हैं। उसके बाद राज के बाद हम फिर सोनू को सेलेक्ट करते हैं तो इसे भी दस हज़ार पेमेंट कर लेते हैं। यानी पार्टिकुलर मैंने सबको दस दस हज़ार रुपया पेमेंट कर लिया है। लास्ट विकास है, इसको भी दस हज़ार पेमेंट करके इंटर करेंगे। अब ये पेमेंट आप कैसे कीजिएगा, कैश कीजिएगा या बाई चेक कीजिएगा, तो हमें ये पेमेंट कैश देना है, तो हम यहाँ से कैश को सेलेक्ट करेंगे। कैश सेलेक्ट करने के बाद हम नरेशन टाइप करेंगे being salary paid, salary paid. तो दोस्तों ये कैश में आपकी सैलरी पेड हो गई। अगर मान लिया जाए नेक्स्ट मंथ मुझे फिर से सैलरी पेड करनी है, लेकिन मुझे बाई चेक देना है, सबको सबको दस हज़ार का चेक देना है, तो फिर से हम पेमेंट में ही जाएंगे। अगर आप बैक है तो आपको वाउचर में फिर से जाना है, पेमेंट पे क्लिक करना है, पेमेंट खुलेगा, डीआर में सैलरी डालिए। नेक्स्ट मंथ का आप सैलरी हम चेक द्वारा करेंगे पचास हज़ार, तो हम कुंदन को यहाँ पे टाइप करते हैं दस हज़ार रुपया, इंटर करते हैं। दूसरा राहुल को दस हज़ार रुपया, फिर इंटर करते हैं। तीसरा राज को दस हज़ार रुपया और फिर हम इंटर करते हैं और सबको बारी बारी से यहाँ पे सेलेक्ट करके हम दस दस हज़ार रुपया पेमेंट कर लेते हैं।
अब यहाँ पे टोटली पेमेंट कंप्लीट हो चुकी है, फिर हम इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद ये क्रेडिट में पूछेगा कि ये पैसा कैसे पे हो रहा है, तो इस मंथ का पैसा जो है वो बाई चेक पे हो रहा है। तो चेक के द्वारा पेमेंट करने के लिए हमें जाना होगा क्रिएट ऑप्शन पे, इंटर करना है। अब किस बैंक का चेक है उस बैंक का नाम यहाँ पे लिखना होगा, जैसे S B I bank. S B I bank का चेक है तो मैंने यहाँ पे नाम टाइप कर लिया एस बी I bank. अब S B I bank under कहाँ जाता है, तो S B I bank under जाता है बैंक अकाउंट में। तो हम यहाँ से बैंक अकाउंट को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे बैंक अकाउंट का account number, holders name, I F S C code, ये सब आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। उसके बाद इंटर करके और इसे फाइनली एक्सेप्ट कर लें। अब ये पेमेंट बाई चेक के थ्रू हो जाएगा। चेक का डिज़ाइन यहाँ पे दिखाई देगा आपको और यहाँ पे डेट दिखाई देगा और नरेशन टाइप करेंगे हम being salary paid by cheque. अब दोस्तों ये नरेशन लिखने के बाद मुझे इंटर करना है और इसे भी एक्सेप्ट कर देना है। अब अगर इस ट्रांजैक्शंस को आप देखना चाहते हैं तो इसके से बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद आपको जाना है वाउचर में, इंटर करना है। अगर इस ट्रांजैक्शंस को डिस्प्ले करना है तो फिर इंटर करके आप देख सकते हैं। अगर आप प्रिंट आउट निकालना चाहते हैं तो अल्ट पी करके आप सैलरी स्लिप भी निकाल सकते हैं। तो इस तरह से हम लोग पेमेंट की ट्रांजैक्शंस करते हैं। प्रिंट करना होता है तो यहाँ से प्रिंट पे जाएंगे और करंट पे क्लिक करेंगे। अगर प्रीव्यू करना हो तो प्रीव्यू से देख सकते हैं, या फिर प्रिंट करना होता है तो प्रिंट आउट से डायरेक्ट प्रिंट कमांड देंगे और यहाँ पे हम सेव कर सकते हैं, या फिर कोई आपकी जो प्रिंटर है उसके थ्रू आप आसानी से प्रिंट निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आज हम लोग सैलरी पे करना सीखे। अगर 10 एम्प्लॉय, 20 एम्प्लॉय, 50 एम्प्लॉय काम कर रहे हैं और उसे सैलरी पेमेंट करने की ज़रूरत है तो हम कॉस्ट सेंटर के थ्रू भी सैलरी को आसानी से पे कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह का एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। तो फिर मिलते हैं दोस्तों किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।